जंगल कम हो रहे हैं, बर्फ के ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं, जानवरों के प्रजातियां खत्म हो रही हैं, शौर्ट में बोले हैं तो प्रत्वी तबाह हो रही है। यह सब सुनकर हो सकता है आपको लगे, यार मुझे तो अपने आसपाज ऐसा कुछ दिखाई नहीं देता, सब कुछ सही तो चल रहा है। अगर आपको ऐसा लग रहा है, तो आप गलत हैं। आज की तारीख में इंसानों के लिए सबसे बड़ा खत्रा है क्लाइमेट चेंज। और इस वीडियो में हम जानेंगे क्लाइमेट चेंज क्या होता है, वो कितनी जल्दी आपके घर तक दस्तक देने वाला है, और सबसे ज़रूरी उसे रोकने के लिए आप और मैं क्या कर स हैं, वो सब भी क्लाइमेट चेंज में ही आते हैं, अब तापमान इसलिए बढ़ रहा है क्योंकि इनसानों की वज़े से परियावरेंड में गर्म गैसों, जैसे कार्बंडा उक्साइड और मिथेन की मात्रा बढ़ती जा रही है, पिछले हजारों सालों में क्लाइमेट चेंज के पास, यह युनाइट नेशन्स की ही एक शाखा है, जो 1988, 1988 में बनी थी, और जिसमें 195, 195 देश शामिल है, इस पूरे समुहों का मकसद केवल यही है, क्लाइमेट चेंज पर सबसे सटीक जानकारी पूरी दुनिया तक महुचाना, ताकि हम सही कदम उठ सकें, अब IPCC ने कुछी महीनों पहले अगस 2021 में एक रिपोर्ट जारी किये, जिसमें क्लाइमेट चेंज के बारे में सब कुछ है, इसी में हमें पता चलता है कि और दोगी क्रांती या इंडस्रियल रेवलुशन के बाद से प्रथवी एक डिगरी सल्सेस तक गर्म हो चुक यानि गर्म लहरे बहुत बढ़ चुकी हैं अमेरिका के प्रेसिडेंट जो बाइडन ने भी माना कि इंसानों द्वारा किया गया क्लाइमेट चेंज ही इन भयानक हीट वेव्स का कारण है अब बात केवल गर्मी की ही नहीं है क्लाइमेट चींज से और भी प्राकरीदिक आबदाएं एक साथ आती हैं और भयानक हो जाती हैं जैसे सूखा और बाड़ भारत में तो पहले ही दुनिया की 16 प्रतिशत जन्जंक्या रहती है लेकिन केवल दुनिया का 4 प्रतिशत साफ पानी ही हमें उपलबत है हम उन 17 देशों में से हैं जहां वाटर स्ट्रेस बहुत जादा है यानि हमारी जमेन का पानी खत्म हो रहा है जल के मामले में हमारी गिंती Middle East और North Africa की साथ होती है जहां चारों तरफ रेगिस्तान है ऐसे देशों के साथ भारत आता है तो आप समझ सकते हैं कि हालात पहले से ही कितने बुरे हैं क्लाइमेट चेंज सबको बच से बत्तर बना रहा है नहीं दूसरी तरफ है बाढ़ दुनिया का 75% पानी ग्लेशियर्स यानि बर्फ के पहाडों में है लेकिन गर्मी बढ़ने से ग्लेशियर्स पेखल रहे हैं इससे एक तरफ तो पानी की कमी आ रही है और दूसरी तरफ समुदर के पानी का लेवल बढ़ने से गुजरात से लेकर अंधर प्रदेश तक गाओं के गाओं पानी में डूब रहे है उधारन के लिए गुजरात में समुदर के करीब वैकरिया हनुमान मंदिर है आज से 17 साल पहले यानी 2004 में इसके पास एक नदी थी और उसके बाद समुदर की रेत लेकिन धीरे धीरे समुदर के पानी का स्तर इतना बढ़ गया है कि सिर्फ एक पत्थरों की दिवार ने समुदर को मंदिर तक आने से रोक रखा है आने वाले समय में ये मंदिर निश्चित रूप से डूबने वाला है United Nations का कहना है कि अगर हम इस सदी के अंत तक तापमान को देड़ डिगरी सेलसेस तक ही बढ़ाते हैं तो सब कुछ ठीक ठाक रहेगा और हम सुरक्षित रहेंगे अगर हम दो डिगरी सेलसेस तक भी बढ़ा देते हैं तो भी परिशानी होगी लेकिन काम चल सकता है अब समस्या ये है कि जिस तरह हम अभी चल रहे हैं हम केवल अगले 10 सालों में ये देड़ डिगरी सेलसेस तक पहुँच जाएंगे और किन शहरों के डूब जाने का ख़़रा है इसमें भारत की भी कई प्रमुक्ष जगें शामिल हैं जैसे मुंबई, चैन्नई, विशाका पटनम और कोची भारत की खुद की क्लाइमेट चेंज रिपोर्ट जो की पिछले साल ही पब्लिश हुई है बताती है कि भारत में हीट वेवस इस सदी के अंतर तक चार गुना तक बढ़ने वाली है यानि जितने लोग अभी हीट वेवस गर्म लहरों से मरते हैं उससे कहीं जादा मरने वाले है अगर ये सब देखकर भी आपको लग रहा है कि अरे ये सब बकवास है मेरे घर तो रोज पानी आता है, एसी लगा है, मुझे तो कोई दिक्कत नहीं तो आपके हालत कुछ ऐसी है आपको लग रहा है नाव में छेद आपकी तरफ नहीं, दूसरे की तरफ हुआ है यानि दूसरे देशों या अलाकों में समस्या आएगी आपके घर में नहीं जबकि आप भी उसी नाव में बैठे हैं, यानि इसी ग्रह पर रहते हैं और छेद हुआ है तो पूरी नाव डूबने वाली है, यानि प्रत्री पर कोई ऐसी जगह नहीं जहां क्लाइमेट चेंज अपना असर नहीं दिखाएगा, खासकर भारत में क्लाइमेट चेंज की समस्या का समाधान साफ है, ग्रीन हाउस गैसेज में बहुत ज़्यादा कमी लाना होगी कहना असान है, करना मुश्किल, लेकिन उम्मीद अभी भी बाकी है क्लाइमेट चेंज की खिलाफ दो तलो पर काम होना ज़रूरी है, इंडिविज्वल एक्षिन और गवर्मेंट एक्षिन अब सरकारे वही करती हैं जो लोग चाहते हैं, इसलिक इस वीडियो में हम उन कुछ बहुत अच्छे तरीकों की चर्चा करेंगे जिससे आप और मैं अपनी ओर से क्लामिट चेंज की खिलाफ बहुत बड़ा योगदान दे सकते हैं क्योंकि जब हम लोग इस परिस्ति को समझेंगे और सही फैसले लेंगे तब ही हम सरकारों से जवाब देही मांग सकते हैं और उन्हें सही फैसले लेने पर मजबूर कर सकते हैं सबसे पहले कुछ छोटे-छोटे लेकिन प्रचली तुपायों की बात कर लेता हैं जिनमें सबसे पहले आता है पेड लगाना पेड लगाना अच्छा है और इसका मतलब यह नहीं कि आप खोदी मिट्टी में पौधा गाड़ हैं आप ऐसी संस्थाओं में दान दे सकते हैं जो आपके पैसों से पेड लगाएंगे ऐसी कुछ संस्थाओं की लिंक आपको डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में मिल जाए इसके लावा आप गाड़निंग भी कर सकते हैं जो कि हमारे मानसिक और शारियरिक स्वास्त के लिए भी अच्छा होता है दूसरा हम जितना हो से के पब्लिक ट्रांस्पोर्ट का इस्तमाल करें और कम से कम फ्लाइट का इस्तमाल करें आप इलेक्ट्रिक साइकल्स, बाइक्स या कार्स का भी उप्योग कर सकते हैं Climate Change का एक और बहुत बड़ा कारण है हमारा उपभोकता वाद, यानि खुशी पाने के लिए चीज़े एकठा करना। हमारी हर खरीद हुई वस्तु का पर्यावरन पर पढ़ता है। क्या जो आप खरीद रहे हैं उसके आपको सच में ज़रूरत है या वो चीज़ आपको केवल विज्यापनों में happiness के नाम पर बेची जा रही है। जितना ज़रूरी है उतना ही खरीद कर हमें एक minimalist जिंदगी जी सकते हैं। और वेग्यानिकों की माने तो यही असल में खुशी देती है। हो सकता है इन सब उपायों के बारे में आपने सुन रखाओ क्योंकि environmentalism के नाम पर यही सब चीज़े अक्सर बताई जाती है। इन सब की अपनी उपयोगिता है लेकिन जिन चीजों का असल में प्रभाव पड़ता है उनकी अक्सर चर्चा नहीं की जाती है। उधारन के लिए हमें घर का पानी बचाने को का जाता है। लेकिन हम जो घर पर पानी इस्तमाल करते हैं वो हमारे टोटल वाटर यूसेज का केवल तीन प्रतिशत ही है। महीं बहुतर प्रतिशत पानी खर्च होता है हमारा भोजन बनाने में। NDDB के मुताबिक एक लीटर दूद की पूरी प्रक्रिया में हजार लीटर पानी लग जाता है। तो यानि अगर आप एक बाल्टी पानी नहीं भी ढोलते हैं तो भी जान लीजे कि आपके घर में जो दो लीटर रोज दूद आ रहा है। उसके लिए 2000 लीटर पानी रोजाना खर्च हो रहा है। जल की खपत के अलावा मास, अंडे और दूद वगरा पेड़ों के कडने का भी बहुत बड़ा कारण है। और भारत में 30 करोड से जादा गायबैसे हैं जिनके शरीर से लगातार मिथेन निकल रही है। ये मिथेन पर्यावरेन के लिए कार्बन डायोकसाइट से 80 गुना जादा बूरी है। अगर आप और डीटेल में जानना चाहते हैं कि मास खाने और दूद पीने का पर्यावरेन पर क्या परभा पड़ रहा है। तो आप मेरी ये वीडियो देख सकते हैं। इसके अलावा आपके मास और दूद छोड़ने से प्रत्वी को क्या फायदा होगा इस पर भी मेरा एक वीडियो है। बनस्पती आधारित आहर या प्लांट बेस डाइट, मास, अंडे और दूद वगरा से सस्ती, जादा हेल्दी और पर्यावरेन के लिए बहुत जादा अच्छी होती है। इसके अलावा एक और बात जो शायद इस सबसे जादा ज़रूरी है। आज का फैक्ट यह है कि एक बच्चे के पैदा होती, उसके कारण हर साल 60 तन कारबन डायोकसाइट पैदा होनों शूरू हो जाती है। दूसरी और जब आप एक पेर लगाते हैं, तो वो 40 सालों में एक तन कारबन डायोकसाइट सोकता है। 40 सालों में तो बच्चा 2400 तन कारबन डायोकसाइट पैदा कर चुका होगा। हमें खुछ से ये भी पूछना चाहिए कि जब हमें पता है कि धरती की हालत बहुत ज़्यादा खराब होने वाली है। चारों तरफ हाहाकार मचने वाला हैं, गर्मी, बाढ़, सूखा और भी प्राकरतिक आपदाएं कहीं गुना बढ़ने वाली हैं, तो क्या ऐसी दुनिया में एक नए बच्चे को लाना जायाज है। और वो भी तब जब प्रत्वी के संसाधन यानि रीसोर्सेस बिलकुल खत्म हो चुके हैं और हर नया बच्चा प्रत्वी पर सीधे सीधे बोज है। तो सबसे पहले आपको सभी एनिवल प्रोड़क्स को छोड़ देना चाहिए, यानि दूद, दही, मास, अंडे, शहद, उन, चमड़ा वगयरा और जादा से जादा एक ही बच्चा पैदा करना चाहिए और हो सके तो आज की तारीख में नहीं ही करना चाहिए। अगर आप पर्यावरेंड की परभा करते हैं तो ये दो चीजें सबसे जादा परभाव शालिए। इसके अलावा आप इस वीडियो को शेर जरूर कीजिए ताकि जादा से जादा लोगों तक ये जानकारी पहुंचे और वो भी सही फैसले ले सेगे। पर्यावरेंड बचाने के नाम पर रिसाइकल पेपर इस्तमाल करने वाए तो बहुत जोर दिया जाता है। लेकिन मास नहीं खाने को कोई नहीं बोलता। जबकि मास खाना और दूद की ना प्रेडों के कटने का सबसे बड़ा कारण है। प्लास्टिक मत इस्तमाल करो का बोर्ड आपको जरूर दिख जाएगा। लेकिन बच्चे कम पैदा करो या मत पैदा करो का बोर्ड आपको कहीं नहीं दिखेगा। तब कि आज की तारिख में प्रथवी के लिए और बच्चे पैदा होने से बुरी ख़बर कोई नहीं है। बहुत जरूरी है कि असली बाते लोगों पक पहुंचेंगे। इसलिए इस वीडियो को प्लीज शेयर केजिए।